Aaj ka Shirdi Sai Sandesh. मेरे बच्चे, जीवन ऐसे ही चलता है, तुम क्यों दुखी होते हो? कभी दुख आते हैं, कभी सुख आते हैं। जैसे थोड़े दिनों पहले पेड़ कितने मुरझा गए थे, पतझड़ चल रहा था, सारे पेड़ पौधे कितने मुरझाए हुए लग रहे थे। लेकिन अब देखो, बसंत ऋतु आने पर पेड़ पौधे फिर से हरे भरे हो गए हैं, खिल उठे हैं, नई पत्तियाँ फिर से खिलने लगी हैं। सब वैसे हरा भरा हो गया है और ज़िंदगी भी ऐसे ही चलती है मेरे बच्चों। कभी खुशियाँ आती हैं तो कभी दुख भी आते हैं। जैसे मौसम बदलता है, उसी तरह ज़िंदगी भी बदलती रहती है। कभी खुशी तो कभी गम होते हैं। तुम कभी भी घबराना मत। समय जब बदलेगा ना तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। ईश्वर ने ये दुनिया ऐसे ही बनाई है, परिवर्तनशील। बीता हुआ कल कभी वापस नहीं आता। भविष्य की चिंता मत किया करो, उससे तुम्हें कुछ हासिल नहीं होगा। जो आने वाला कल है, उसका तुम पहले से ही अनुमान नहीं लगा सकते हो। जो आज है, वो तुम्हारे पास है। उसे बदलना, सुधारना, संभालना, ये ही तुम्हारी सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है। चिंता में, दुख में इसे बर्बाद मत करो। अपने आज को सुधारने के लिए काम करिए, वरना तुम्हारा आज भी तुम्हारे हाथों से निकल जाएगा। तुम्हें लगता है कि तुम बहुत होशियार हो, तुम खुद के लिए बहुत अच्छी योजना बना सकते हो, अपने भविष्य के लिए बेहतर सोच सकते हो, लेकिन तुम्हें पता है कि तुमसे भी ज़्यादा समझदार और होशियार कौन है? वो ऊपर बैठा परमात्मा। तुम्हारी योजना, फैसले कहीं ना कहीं कमज़ोर पड़ जाते हैं उसके आगे, और तुम उस पर ही संदेह कर बैठते हो। तुम क्यों चिंता कर रहे हो? तुम्हारी चिंता तो वो कर रहा है। तुम्हें पता है कि तुम्हें एक लड्डू नहीं मिलता तो तुम रोने बैठ जाते हो। तुम तो सिर्फ़ एक लड्डू चाहते हो, वो ईश्वर तो तुम्हारे लिए पूरी लड्डुओं की दुकान खोलना चाहता है। परमात्मा बहुत दयालु है, बहुत प्यारे हैं वो। उनसे डरो नहीं, उनसे प्यार करो। उनकी पूजा नहीं करोगे तो वो पाप दे देंगे, ऐसा करोगे वैसा करोगे तो वो श्राप दे देंगे। ऐसा हरगिज़ नहीं है मेरे बच्चे। श्राप भगवान नहीं देते, वो आपके कर्म देते हैं। जैसा तुम अपने माता पिता से, अपने मित्रों से प्यार करते हो ना, उसी तरह भगवान से, ईश्वर से भी प्यार करो, उनसे डरो नहीं। भगवान अपने बच्चों को आशीर्वाद देते हैं, ना कि श्राप। व्यक्ति अपने बुरे कर्मों से भयभीत होकर सोचने लगता है कि भगवान उसे श्राप दे देंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। भगवान श्राप नहीं देते, कर्म उसके श्राप देते हैं। ईश्वर तो सिर्फ़ अपने बच्चों को आशीर्वाद देना चाहता है, इसलिए हमेशा नेक कर्म करो, अच्छे कर्म करो, वो ही आगे चलकर तुम्हें उन्नति की ओर लेकर जाएँगे। और ना ही कभी भी किसी के लिए भी अपशब्द निकाली अपने मुख से।
पता है तुम्हें, इंसान का सबसे शक्तिशाली अंग कौन सा होता है? मुझे मालूम है कि कोई सोचेगा कि उनका दिमाग, लेकिन नहीं, और कोई सोचेगा कि उनका दिल, लेकिन वो भी नहीं। मनुष्य का सबसे ताकतवर शक्तिशाली उसकी ज़ुबान होती है, इसलिए अपनी ज़ुबान का प्रयोग सोच समझकर करना चाहिए। ये चाहे तो किसी को इतनी प्रसन्नता दे सकता है और चाहे तो इतनी चोट पहुंचा सकती है, गुस्सा दिला सकती है। इसलिए ये बहुत प्रभावशाली होती है। इसका इस्तेमाल हमेशा सच्चाई और ईमानदारी से ही करना चाहिए। तुम्हें मालूम है, एक बार ज़ुबान से निकले शब्द वापस नहीं लिए जा सकते, इसलिए अपने शब्दों का इस्तेमाल प्रयोग ध्यान से करना चाहिए। हमेशा कोशिश करिए कि इससे कभी भी किसी का दिल ना दुखे, कभी भी किसी को परेशानी ना हो। ये तुम्हारे शब्द ही हैं जो किसी को अर्श से फर्श पर भी ला सकते हैं। दुनिया में आप जितना भी अच्छा कर लो, लेकिन तुम्हारी एक गलती से लोग तुम्हारी सारी अच्छाई भूल जाते हैं। लेकिन दुनिया की परवाह मत किया करो, तुम अच्छा करने से कभी भी पीछे मत हटो, क्योंकि वो भगवान को सबके कर्मों की खबर रहती है। वो सब जानता है कि कोई क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है। तुम किसी भी चीज़ की परवाह मत किया करो, ईश्वर सब जानता है। कोई तुम्हारी अच्छाई की कीमत समझे ना ना समझे, वो मालिक तुम्हारी अच्छाई की कीमत सब जानते हैं। वो तुम्हारे अच्छे कर्मों को यूं व्यर्थ नहीं होने देंगे। हमेशा ध्यान रखना, जीवन में कभी भी किसी का दिल मत दुखाना और नेक कर्मों से कभी भी पीछे मत हटना, चाहे कोई तुम्हारी अच्छाई करे या ना करे, क्योंकि लोग नीचे गिराने के लिए सब आगे हो जाते हैं। आपके द्वारा की हुई एक गलती लोगों को ढेर सारे मौके दे देते हैं तुम्हारी निंदा करने के लिए, तुम्हें नीचा गिराने के लिए। लेकिन आपके द्वारा किए गए हजारों नेक कर्म भी लोग तुम्हारी मदद नहीं करेंगे तुम्हें ऊपर उठाने के लिए, तुम्हारी अच्छाई करने के लिए या तुम्हारी तारीफ करने के लिए। इसलिए उनसे उम्मीद करना बिल्कुल छोड़ दो कि वो तुम्हारे लिए दो शब्द अच्छे भी कहेंगे। बस तुम अपने नेक कर्मों में ध्यान दो, अच्छाई करने से कभी पीछे मत हटो। बस यूं ही अच्छे और नेक कर्म करते रहो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा। तुम्हें किसी भी चीज़ की परवाह करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। मेरा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा। मैं तुम्हारे अंग संग चलता रहता हूँ, तुम्हें फिक्र करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। हमेशा खुश रहो। अच्छे और नेक कर्मों के साथ साथ जिस चीज़ के लिए भी इतनी मेहनत कर रहे हो, अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जी जान लगा रहे हो, उसी तरह मेहनत करते रहो, क्योंकि सफलता अब तुमसे दूर नहीं है, सफलता बहुत नज़दीक है तुम्हारे। मेरा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ है। जाओ, तुम्हारा कल्याण हो सदा। हमेशा खुश रहो और खुशियाँ बांटो। खुश रहो। राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि।